मोगा में डिप्टी कमिशनर की दफ्तर के नजदीक में रोमेरा एजनसी में से दो व्यक्तियों की और से बृजा गाड़ी लेकर फरार होने का मामला सामने आया है जानकारी देते हुए सुशील पांडे ने बताया कि दो व्यक्तियों की एजनसी में आये और वरक शौप में जाकर बृजा गाड़ी की सेलफी मारी गाड़ी रुपने पर उन्होंने धक्का देकर गाड़ी भगा ली उन्होंने कहा कि बारिश होने की वजह से एजंसी का मेन गेट खुला था, चौंकी दार द्वारा उसको बंद नहीं किया गया था, जिसके चलते वे भागने में काम्याब हो गए बिज़ागारी उनके पास काम करवाने के लिए आई हुई थी, जिसके मालिक कहीं बाहर गए हुए है, उन्होंने कहा कि कल सुभा तक वे उनके पास पहुंच जाएंगे और उन्होंने इसके बारे में उनको जानकारी दे दी है अजार टीवी निउस के लिए मोगा से बिट्टू पुर्वा की रिपोर्ट देखे लिए थी, यह अजे बाहर गेट लगा होता है तो कैसे दकादेके निकल गया हुए बाहर इसके कारव में गेट कुला हुए था, लेटी गड़िया आरी जाने थी, भी निखार तो यह सवाली निशान भी खड़ा होता है, अपी कंपनी पर ऐसे कुई लेकर भगा के और वार्श न प्हुल जो हिए भोडमों के लिसकी आजिए चुस्ट किस गुटी तो है ईतनली कि अगर बंद होता तो यहले और ना ने निगल से गयर मात थाई लिएकि अनथे प्रशिजियत कि इसकी कि महानते ऊस्को इसको ऑजल से सीट से गड़ आज एक सानु फूतना मिली सी इत मारीती जांसी देविचे ब्रीजा गड़ी कामकरान वासे आई सी एक्सीड़न्ट केसी हो और विचे तेनु नौजवान सी ओनरी जान्सी देविच आए तो पुष्यले पासे तरहे जैसे ने गड़ियां खड़ियां हुझे उन्हों लगया कि माल गड़ी जड़ी हो यंशी जो पर आके बाहर लाएगी सर कौन लोग सी किने जने आई सी तेन नौजवान दसे हैं बाग के जनना था कुई शानू पता नहीं रख सके अभी कौन नहीं तो लिए सर कौन बंदे और गड़ी ने रिकॉड मता हुझे यो बागा प झाल चे रिकौन नहीं जड़